Hello students, welcome to our channel SimplyMathematical. आज की इस Video में हम सॉल्व करेंगे Problem 13 to 16 of Miscellaneous Exercise on Chapter 9, ठीक है, जो कि Chapter 9 Seuqences and Series का एक्सरसाइज है 11th Class Maths का, ठीक है। तो ये जो Miscellaneous Exercise है वो बेस्ड है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, ठीक है, इस सब टॉपिक पर। तो मैंने 1 टू 12 प्रॉब्लम पहले ही सॉल्व कर दिए है, तो आप वो वीडियोस पहले चेक कर सकते हो। अब हम सॉल्व करेंगे थर्टीन प्रॉब्लम यहाँ पे। तो थर्टींथ प्रॉब्लम क्या है, if a plus b x divided by a minus b x is equal to b plus c x divided by b minus c x which is equal to c plus d x divided by c minus d x where x is not equal to 0, ठीक है। Then show that A, B, C and D are in GP. तो हमको क्या शो करना है, A, B, C और D ये चारों टर्म्स जो है वो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में है, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन दिया हुआ है उससे हमें स्टार्ट करना पड़ेगा। तो सॉल्यूशन, ठीक है, given a plus b x divided by a minus b x which is equal to b minus b plus cx divided by b minus cx which is equal to c plus dx divided by c minus dx, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमें गिवन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले हम इस इक्वेशन को देखेंगे, ठीक है, फिर बाद में हम इस इक्वेशन को देखेंगे। देखेंगे का मतलब है सिंप्लीफाई करेंगे। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए ए बी सी और डी जीपी में हो, होने चाहिए, ठीक है। तो जीपी में होने चाहिए उसका मतलब क्या है, तो पहले हम वो यहाँ पे लिखेंगे ताकि आपको समझ में आए कि हमें क्या चाहिए। तो जीपी का मतलब है b by a should be equal to c by b, ठीक है, should be equal to d by c। ये इक्वेशन आपको चाहिए, ठीक है। और ये जो रेशियो है वो होगा कॉमन रेशियो, तो ये आपको पता है, ठीक है। तो ratio of consecutive terms should be equal. तो ए बी सी और डी है, तो ratio B by A equal होना चाहिए सी बाय बी को, वही मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक है। फिर सी बाय बी रेशियो जो है वो डी बाय सी से इक्वल होना चाहिए। तो ratio of the consecutive terms वो आपको इक्वल मिलने चाहिए, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो firstly we have a plus b x divided by a minus b x equal to b plus c x divided by b minus c x, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे एक क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, a plus बी एक्स फिर divided by, sorry multiplied by b minus c x which is equal to b plus c x multiplied by a minus b x, ठीक है। तो अब इस इक्वेशन से हमें क्या मिल जाएगा, अब ये जो ब्रैकेट्स है वो हमें मल्टीप्लाई करने हैं, तो a by a multiplied by b, ठीक है, a multiplied by b फिर a multiplied by minus c x, तो वो क्या होगा, माइनस ए सी एक्स, ठीक है। तो ऐसे ही हमें मल्टीप्लाई करना है, तो b x multiplied by b क्या होगा, प्लस बी स्क्वायर एक्स, और b x multiplied by minus c x क्या होगा, minus b c x square, ठीक है। ये तो सिंपल है, which is equal to similarly यहाँ पर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा बी ए फिर माइनस बी स्क्वायर एक्स, ठीक है, आ, फिर प्लस सी ए एक्स और minus C B x square, ये हमें मिलेगा। अब हम क्या करेंगे, अब ये देखो ए मल्टीप्लाइड बाय बी और ये भी ए मल्टीप्लाइड बाय बी है, दोनों साइड में है वो इक्वेशन के, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। और similarly minus B minus B C x square minus C B x square, ठीक है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो हमें अब क्या मिलेगा, minus a c x plus b square x फिर माइनस बी स्क्वायर एक्स, हाँ ये, आ, ओके ओके इक्वल टू है यहाँ पे, आ, ठीक है, ये तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड का एक्सप्रेशन लिखा है, minus a c x plus b square x. फिर ये राइट हैंड साइड का एक्सप्रेशन क्या होगा, b square minus b square x plus c a x, ठीक है। तो अब हमको यहाँ से अब सिंप्लीफाई करना है, तो हम क्या करेंगे, ये जो माइनस बी स्क्वायर एक्स है वो लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे तो बी स्क्वायर एक्स मिलेगा, और यहाँ पे पहले से ही एक बी स्क्वायर एक्स है। अब दिस इज इक्वल टू, ये देखो माइनस ए सी एक्स है जो हम राइट हैंड साइड में लाएंगे, तो a c x plus a c x, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, two b square x is equal to, यहाँ पे टू ए सी एक्स, ठीक है, टू टाइम्स ए सी एक्स, क्योंकि यहाँ पर दो ए सी एक्स है तो टू ए सी एक्स, ठीक है। अब हम प्रोसीड करेंगे, आ, तो उसके पहले यहाँ पर देखो टू और टू कैंसिल होता है, ठीक है, टू और टू कैंसिल हो जाएगा और हमको मिलेगा दिस इम्प्लाइज, यहाँ पे b square x is equal to a c x, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करो, x को डिवाइड करो, तो b square is equal to a c x divided by x. अब यहाँ पे हम डिवाइड क्यों कर सकते हैं, क्योंकि x is not equal to zero, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंडीशन है जो कि यहाँ पर है, तो ये कंडीशन हमने यहाँ पर यूज़ किया है, ठीक है। क्योंकि x not zero है इसीलिए हम यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब x और x कैंसिल हो जाएगा और हमें क्या मिलेगा, b square is equal to a c. तो यहाँ से हमें अब मिलेगा b multiplied by b is equal to a multiplied by c, ठीक है। ऐसे हमको देखना है इस इक्वेशन को। तो अब इस इक्वेशन से हम क्या करेंगे, अब बस लास्ट स्टेप हमें यहाँ पे लिखना है। तो ये जो a है वो हम लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे तो b बाय a मिलेगा विच इज इक्वल टू ये b जो है वो हम राइट हैंड साइड में लाएंगे तो c बाय b मिलेगा, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन जो हमें चाहिए था वो हमें मिल गया है। देखो ये जो इक्वेशन है वही हमें यहाँ पर मिला है।
ठीक है, आ, तो अब हम सेकेंड इक्वेशन फाइंड करेंगे, तो उसके लिए हमको ये जो इक्वेशन है वो देखना है। तो secondly, secondly b plus c x minus, b plus c x divided by b minus c x is equal to c plus d x divided by c minus d x, ठीक है। देखो अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, सेम मेथड हम यूज़ करेंगे जो हमने प्रीवियस इक्वेशन के लिए यूज़ किया है, ठीक है। तो b plus सी एक्स फिर multiplied by c minus d x is equal to c plus d x multiplied by b minus c x, ठीक है। तो यहाँ से अब हमें क्या मिलेगा, सिर्फ मल्टीप्लाई करना है ब्रैकेट्स को, तो b c minus b d x फिर प्लस सी स्क्वायर एक्स, ठीक है, यहाँ से, और फिर minus c d x square, और फिर अगर हम इस ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करें तो हमको क्या मिलेगा, सी बी फिर माइनस सी स्क्वायर एक्स, ठीक है, और प्लस डी बी एक्स, और लास्ट टर्म होगा minus d c x square. अब यहाँ पर आप देखो कि बी सी और सी बी कैंसिल हो जाएगा, और similarly minus c d x square minus d c x square cancel हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या मिलेगा, माइनस बी डी एक्स फिर plus c square x is equal to minus c square x plus d b x. अब प्रीवियस इक्वेशन से हमें अब क्या मिल जाएगा, आ, ये जो माइनस सी स्क्वायर एक्स है वो हम लेफ्ट हैंड साइड में लाएंगे और माइनस बी डी एक्स है वो हम राइट हैंड साइड में लाएंगे, तो हमें मिलेगा c square x plus c square x is equal to d b x plus b d x. Now this implies c square x plus c square x क्या हो जाएगा, c square x plus c square x है two c square x which is equal to d b x plus d b x क्या होगा, टू डी बी एक्स।
अब हम यहाँ पे एक्स को डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो two c square is equal to two d, two d b x divided by x, और यहाँ पे आप टू भी कैंसिल कर सकते हो, पर वो मैं बाद में करूँगा। एक स्टेप एक बार ही हमें करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x और x cancel हो जाएगा। अब ये डिवाइड क्यों हम कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि x is not equal to zero, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से हमें मिलेगा टू डी बी, ठीक है। तो अब हम टू और टू कैंसिल कर सकते हैं, तो हमें क्या मिलेगा, c square is equal to d b, ठीक है। तो यहाँ से हमें c multiplied by c is equal to d multiplied by b ऐसे लिखना है, और फिर c by b which is equal to d by c, ठीक है। तो ये सेकेंड इक्वेशन हमें मिला है। हाँ, तो इक्वेशन को नंबर्स देंगे हम यहाँ पे जो हमें मिले हैं। तो equation one and this is equation two. तो बस हम अब क्या करेंगे, from equation one and two, from equation one and two what we have, b by a is equal to c by b and which is equal to यहाँ से इक्वेशन टू से d by c, ठीक है। तो यही हमें चाहिए था। तो therefore a b c and d are in G P, ठीक है। तो ऐसे आपको सॉल्व करना है। तो बस आपने यहाँ पे क्या किया है, आ, आपको पता था कि ये जो इक्वेशन है आ, वो, वो आपको पहले गिवन था, ठीक है। ये जो इक्वेशन है वो आपको पहले गिवन था, और सिर्फ आपने क्या देखा है यहाँ पर कि आप एक एक इक्वेशन लेकर आप जो आपको चाहिए वो निकाल सकते हो। और ये अगर आपको आ, जानना है तो आप क्या करोगे, ट्राई करके देखोगे, ठीक है। सिर्फ ट्रायल एरर मेथड यहाँ पे वर्क होगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक मेथड नहीं है, बस आपने क्या किया है, इक्वल टू साइन था इसलिए जो इक्वेशंस है वो अलग अलग लिए है और सॉल्व किया है, ठीक है। और ये जो कंडीशन है x not equal to zero, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बाद में, ठीक है।
तो ये ऐसे ही आपको सॉल्व करना है। तो अब हम फोर्टीन्थ प्रॉब्लम देखेंगे। तो यहाँ पर देखो, let S be the sum, P be the product and R be the sum of reciprocals of n terms in a GP. Prove that P square multiplied by R raised to n is equal to S raised to n. ठीक है, तो यहाँ पर आ, आपके पास क्या है, जीपी। ठीक है, जीपी है फिर से ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, बार बार जीपी ही ये लोग देते हैं, ठीक है ना। तो जीपी का मतलब क्या है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, और आ, आपको सम दिया हुआ है, sum of the GP of n terms, फिर पी मतलब कि product of GP of n terms, और R which is the sum of reciprocals, तो ये बहुत ही डिफरेंट कंडीशन है ऑफ एन टर्म्स। हमें क्या प्रूव करना है, P square multiplied by R raise to n is equal to S raise to n. ठीक है, अब यहाँ पे आपको क्या गिवन है, एस, तो एस का मतलब है sum of n terms of GP. ठीक है, अब sum of n terms of the GP का मतलब क्या है, तो पहले मैं लिखूंगा A one plus A two, ठीक है, प्लस ए एन, ये तो सिंबॉलिक हो, हो जाएगा, A one plus A two plus dot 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 plus A N, मतलब कि sum of n terms of GP. तो A one A two A N are in GP, ये तो आपको अपने आप पता लग जाएगा। ठीक है, तो ए वन क्या है यहाँ पर, ए, ये आपको पता है। ए टू क्या है, ए टाइम्स are. ठीक है, फिर यहाँ पर ए थ्री भी है, तो वो क्या है, A R square plus and so on, A multiplied by R raise to n minus one. ठीक है, अब हम यहाँ पे ए कॉमन ले सकते हैं, ए हम यहाँ पे कॉमन ले सकते हैं, तो हमको क्या मिलेगा, one plus R plus R square up to R raise to n minus one. ठीक है, तो ये एस है। अब ये जो यहाँ पे आ, सम है उसको आप फॉर्मूला यूज़ करके लिख सकते हो, पर मैंने ये एक्स्ट्रा कंडीशन यहाँ पे डाला है, ठीक है। तो ये आप कंडीशन मत देखो, डायरेक्टली इस कंडीशन को देखो, s is equal to, इस कंडीशन को नहीं, इस कंडीशन को, ठीक है, इस कंडीशन को। तो इस कंडीशन से आपको क्या मिलेगा, फॉर्मूला आपको पता है, sum of n terms of GP is equal to a times r raise to n minus one divided by r minus one, ठीक है। तो ये आपको पता है, तो आपको वैल्यू ऑफ एस मिल गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अब P product of n terms ये हमें देखना है, तो P is nothing but product of n terms, ठीक है। तो मतलब कि a one multiplied by a two and so on up to a n, ठीक है। ए थ्री भी, ए थ्री भी मैं यहाँ पर लिखूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो a one multiplied by a two multiplied by a three multiplied by a n है, ये तो सिंबॉलिक हो जाएगा। फॉर्मूला क्या है, first term of G P is a, फिर second term of G P is a multiplied by r, फिर third term of G P is a multiplied by r square and so on, फिर nth term is a times r raise to n minus one, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो एज है, यहाँ पे बहुत सारे एज है, तो a multiplied by a up to a. अब ये कितनी बार आ रहे हैं ये आपको जानना है। तो इस ए वन से आपको एक ए मिल गया है, इस ए टू से आपको दूसरा ए मिल गया है, इस ए थ्री से आपको तीसरा ए मिल गया है, फिर इस ए एन से आपको एंथ वाला ए मिल गया है, ठीक है। तो यहाँ पर एन टाइम्स ए जो है वो मल्टीप्लाइड है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आर देखना है, ठीक है, आर, तो r multiplied by r square, ठीक है, up to r raise to n minus one, ये मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो a multiplied by a multiplied by a which is multiplied n times, तो उसका मतलब है ए रेस टू एन मिलेगा आपको, ठीक है। और यहाँ से r raise to one plus two up to n minus one ये मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, इसको तो आप और सिंप्लीफाई नहीं कर पाओगे, ठीक है, पर ये जो यहाँ पर सम है उसको आपको सिंप्लीफाई करना है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पर फॉर्मूला लगाओगे, ये तो ए पी है, ये आप देख सकते हो, this is an A P, ठीक है, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन। और यहाँ पर जो है वो फर्स्ट टर्म क्या है, वन, और जो कॉमन डिफरेंस है वो क्या है, वन। टू माइनस वन अगर आप करो तो वन मिल जाएगा, ठीक है, थ्री माइनस टू करो तो वन मिल जाएगा। तो यहाँ पर कॉमन डिफरेंस तो वन है। अब यहाँ पर सम क्या होगा, S N, S N is equal to formula for sum of n terms of A P है n by two multiplied by two A plus n minus one D, ठीक है, ये है। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा एन, हाँ यहाँ पर अब आपको sum of n minus one terms देखने हैं, ठीक है। ये तो फॉर्मूला हो गया sum of n terms of A P. आपको क्या देखना है, sum of n minus one terms of A P. तो ये जो एन है, ठीक है, वो चेंज हो जाएगा, तो वो हो जाएगा n minus one divided by two, ठीक है। फिर ये जो टू है, टू ए है, वो टू ए ही रहेगा, फिर प्लस एन चेंज हो जाएगा एन माइनस वन, और एक और माइनस वन है, ठीक है, फिर मल्टीप्लाइड बाय डी, तो ऐसे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हमको सिंप्लीफाई करना है। तो S N is equal to, S N मैं लिख रहा हूँ, एस एन नहीं, एस एन माइनस वन, ठीक है। तो S n minus one which is equal to, क्या मिल जाएगा आपको, देखो यहाँ पर n minus one divided by two multiplied by two A, ठीक है, टू ए, फिर plus previous step n minus two, ठीक है, एन माइनस टू डी। हाँ, डी मैंने यहाँ पर सब्सटीट्यूट नहीं, नहीं किया है। डी क्या होगा, डी वन है ना, तो यहाँ पर आपको सब्सटीट्यूट करना है। और तो आपको ये मिल गया है। अब हम क्या करेंगे, और सिंप्लीफाई करेंगे। तो S suffix n minus one is equal to n minus one divided by two multiplied by two A plus n minus two. ये देखो ए भी मैंने यहाँ पर सब्सटीट्यूट नहीं किया है, ए क्या है वन, तो टू टाइम्स वन प्लस, ठीक है, तो S suffix n minus one is equal to n minus one divided by two multiplied by two plus n minus two, और वो होगा equal to S n minus one which is equal to, ठीक है, n minus one divided by two, और यहाँ पे देखो टू और माइनस टू कैंसिल हो जाएंगे और आपको मिलेगा एन। तो यहाँ से हम ये प्रॉपरली लिखे तो आपको मिलेगा n multiplied by n minus one divided by two, ठीक है। तो एस एन माइनस वन हमें मिल गया है, और एस एन माइनस वन का मतलब ये जो सम है वो, ठीक है, ये जो सम है वो हमने वहाँ पर फाइंड किया है। तो हम क्या फाइंड कर रहे थे, पी, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ एन टर्म्स। तो प्रोडक्ट ऑफ एन टर्म्स क्या हो जाएगा, अब ए रेस टू एन है, फिर multiplied by r raise to जो अभी अभी हमें सम मिला है, n multiplied by n minus one divided by two, ठीक है। तो ये हमें अच्छा सा एक एक्सप्रेशन मिला है। तो अब हम क्या करेंगे, हमको ये प्रूव करना है p square r raise to n is equal to s raise to n. तो यहाँ पे हम लेफ्ट हैंड साइड से शुरू करेंगे और हमको राइट हैंड साइड मिलना चाहिए, ठीक है। तो देखेंगे कैसे मिलेगा। तो p square r raise to n है, ठीक है, left hand side. So this is the left hand side which we want to prove. So हम लिखेंगे यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड। अब यहाँ पे p क्या है, a raise to n multiplied by r raise to n. ओ मैंने कैपिटल आर नहीं फाइंड किया है, ठीक है, कैपिटल आर भी हमें फाइंड करना है, बिना फाइंड किए ही मैं ये लिख रहा था। तो अच्छा, तो आर, आर ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो sum of reciprocals of n terms of GP, ठीक है, तो ये आर है। तो यहाँ से आ, आपको क्या मिलेगा, r is equal to one by a one plus one by a two and so on up to one by a suffix n, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा। तो आप फिर से अब ये जो ए वन है ए टू है उसको ठीक से लिखोगे तो one by A plus one by A two क्या है, A multiplied by R plus and so on plus A N क्या है, A multiplied by R raise to N minus one, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप लिख सकते हो आर इज इक्वल टू, ठीक है, और यहाँ पे आप अगर देखो तो ये है sum of n terms of a G P, तो this is G P and first term. अब यहाँ पे आप ए नहीं लिख सकते हो, तो फर्स्ट टर्म, ठीक है, फर्स्ट टर्म क्या है वन बाय ए, और जो कॉमन रेशियो है, common ratio is nothing but, common ratio find करने के लिए हमको क्या करना है, कंसेक्यूटिव टर्म्स का रेशियो देखना है। तो one by A R divided by one by A, तो यहाँ पर ए और ए कैंसिल हो जाएंगे और आपको मिलेगा वन बाय are, ठीक है। तो वन बाय are आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे, अ, R is equal to, uh, first term is one by A, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या है सम का, sum of n terms of G P, यहाँ पे एन माइनस नहीं, यहाँ पे एन टर्म्स है, ठीक है, यहाँ पे एन टर्म्स है, तो वो भी आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, एन टर्म्स। तो अगर आप यहाँ पे, अ, फर्स्ट टर्म देखो तो वो, वो है वन बाय ए, ठीक है, first term multiplied by, uh, ratio, common ratio which is one by R raise to N minus one, ठीक है, divided by one by R minus one. अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो तो फॉर्मूला को देखो, अ, एस एन, तो एस एन है A times R raise to N minus one divided by R minus one. तो ये तो बस सिम्बॉल्स है। फर्स्ट टर्म क्या है यहाँ पर वन बाय ए, ठीक है, कॉमन रेशियो क्या है वन बाय आर, ठीक है, तो यहाँ पर भी कॉमन रेशियो है वन बाय आर, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, ये हमको मिल गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको ज़रा सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। तो R is equal to one by A multiplied by one minus R raise to N divided by r raise to n मिल जाएगा, ठीक है। और फिर डिवाइडेड बाय यहाँ से डिनोमिनेटर से one minus r divided by r, ठीक। तो यहाँ पर आपको ये जो टर्म है वो सिंप्लीफाई करना है और r is equal to one by a और फिर यहाँ पर देखो one minus r raise to n divided by r raise to n, फिर multiplied by r divided by one minus r, तो ये आपको मिल गया है। तो r is equal to one by a और यहाँ पर मैं सिर्फ अरेंज करूँगा टर्म्स, तो r multiplied by one minus r raise to n divided by r raise to n multiplied by one minus r. तो बस इतना ही हमको सिंप्लीफाई करना है, ठीक है, ज़्यादा हमको यहाँ पर सिंप्लीफाई नहीं करना है। तो अब हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड को लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से जो है आ, हमको लेफ्ट हैंड साइड देखना है, तो p square r raise to n है, तो यहाँ से हमें मिलेगा, ये देखो p क्या है, a raise to n multiplied by r raise to n multiplied by n minus one divided by two, तो a raise to n multiplied by r raise to n multiplied by n minus one divided by two. ये तो मैंने ज़रा अलग ही कुछ लिखा है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं ठीक से लिखूँगा n multiplied by n minus one divided by two और स्क्वायर है यहाँ पर, ठीक है, पी स्क्वायर तो स्क्वायर है। अब आर हमको यहाँ पर फिट करना है, ठीक है, तो यहाँ पर फिट नहीं होगा, मल्टीप्लाइड है आर, तो multiplied by one by a r multiplied by one minus r raise to n divided by r raise to n multiplied by one minus r. तो यहाँ से बस हम अब सिंप्लीफाई करते रहेंगे जब तक कि हमें एस रेस टू एन नहीं मिलता है, ठीक है, क्योंकि वो तो राइट हैंड साइड है तो वही हमें चाहिए। अब हाँ रेस टू एन यहाँ पे, ओके, अब यहाँ से देखो ये तो स्क्वायर है तो a raise to two n और यहाँ पर हमको मिल जाएगा आर ठीक है, r raise to n multiplied by n minus one divided by two, ठीक है, और यहाँ पे जो टू है वो यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर यहाँ से हमें क्या मिलेगा, one by a raise to n multiplied by, फिर से ये जो पावर है वो सारे टर्म्स को लग जाएगा, तो आर रेस टू एन, फिर one minus r raise to n the whole raise to n divided by r raise to n raise to n, ठीक है, इस टर्म के लिए, और one minus r raise to n. तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, a raise to two n, और यहाँ से टू और टू कैंसिल हो जाएगा, फिर r raise to n multiplied by n minus one multiplied by, यहाँ पर देखो आप कि ओके ये तो one by one raise to n ही रहेगा, और यहाँ से आर रेस टू एन फिर multiplied by one minus r raise to n raise to n divided by r raise to, ये क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, ठीक है, r raise to n multiplied by n तो वो होगा एन स्क्वायर, और यहाँ पे one minus r raise to n, तो यहाँ से आपको मिलेगा अब a raise to two n minus n हो जाएगा। यहाँ से इन दोनों टर्म्स को मिला के आपको क्या मिलेगा, a raise to two n minus n, फिर आर रेस टू यहाँ से एन स्क्वायर है माइनस एन, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा आर रेस टू एन, तो वैसे का वैसा हम यहाँ पे लिखेंगे multiplied by one minus r raise to n raise to n divided by one minus r raise to n, ठीक है। तो अब अगर हम सिंप्लीफाई करते रहे यहाँ से हमको क्या मिलेगा, a raise to n multiplied by r raise to n square multiplied by r raise to minus n, तो ये लॉ ऑफ इंडाइसिस हो गया है। तो r raise to n square multiplied by r raise to minus n multiplied by r raise to n multiplied by one minus r raise to n raise to n divided by one minus r the whole raise to n, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, a raise to n multiplied by r raise to n square multiplied by r raise to minus n plus n, ठीक है, multiplied by one minus r raise to n the whole raise to n और divided by one minus r raise to n, तो अब हमें क्या मिल जाएगा, is equal to a raise to n multiplied by r. यहाँ से तो डिनोमिनेटर गायब कर दिया है मैंने, लगता है। एक डिनोमिनेटर जो है, हाँ ये देखो यहाँ पे, तो r raise to n square यहाँ पर था, यहाँ पर भी r raise to n square, तो r raise to n square r raise to n square cancel हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से क्या मिलेगा, आर रेस टू ज़ीरो, ये क्या हो रहा है भाई, आर रेस टू ज़ीरो, अरे और ये one minus r raise to n the whole raise to n divided by one minus r the whole raise to n, ठीक है। तो a raise to n multiplied by one multiplied by one minus r raise to n the whole raise to n divided by one minus r the whole raise to n. तो अब हम यहाँ पे एन की पावर कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो a multiplied by one minus r raise to n divided by one minus r the whole raise to n, ठीक है, क्योंकि तो सारे टर्म्स को तो पावर कॉमन है, तो वो पावर हमने कॉमन रेस्ट की है। अब यहाँ पे देखो ये क्या बन गया है, a multiplied by one minus r raise to n divided by one minus r. तो इसको हम अगर एक और तरीके से लिखे, r raise to n minus one divided by r minus one, या फिर हाँ ये आप समझ सकते हो हमने क्या किया है, माइनस साइन कॉमन ली है न्यूमरेटर से, इससे और डिनोमिनेटर से भी, और जो दोनों माइनस साइन है वो कैंसिल हो गई है, ठीक है। तो ये आपको मिला है। अब ये जो एक्सप्रेशन है वो क्या है, sum of the n terms of GP, ठीक है। तो एस रेस टू एन मिल जाएगा। और ये क्या है, ये तो राइट हैंड साइड है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड, ये जो लेफ्ट हैंड साइड है यहाँ पे वो है equal to the right hand side. Therefore p square r raised to n, which is the left hand side, is equal to s raised to n, which is the right hand side. ठीक है, तो ये हमने प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया है, प्रॉब्लम नंबर 14। अब हम सॉल्व करेंगे प्रॉब्लम 15। ठीक है, तो प्रॉब्लम 15 देखो क्या है यहाँ पर। The pth and qth and rth terms of an AP are A, B and C respectively. Show that Q minus R multiplied by A plus R minus P multiplied by B plus P minus Q multiplied by C is equal to 0. ठीक है, तो ये हमें प्रूव करना है। तो ये तो सिंपल प्रॉब्लम है यहाँ पे। तो पहले हम गिवन जो है वो लिखेंगे। तो given is pth term of AP is equal to A. उसका मतलब क्या है, A suffix P is equal to A. ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे तो A पहले यूज्ड है। ठीक है, तो फर्स्ट टर्म AP का हम लिखेंगे A प्लस फॉर्मूला तो आपको पता है, A plus n minus one D is equal to A, equation 1। और A क्या है, फर्स्ट टर्म। ठीक है, नाम दूसरा हो गया है उसका, क्योंकि यहाँ पर A पहले से यूज्ड है, स्मॉल a। अब क्यूथ टर्म देखेंगे क्या है। तो qth term of AP is equal to B, ये हमें गिवन है। तो A suffix Q is equal to P। ठीक है, तो A सफिक्स Q क्या है, अ, तो first term plus n minus one, ये देखो n माइनस वन यहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे P होगा। ठीक है, क्योंकि ठीक है P होगा यहाँ पर।
क्योंकि pth term of an AP है तो n यहाँ पर p है, तो डेफिनेटली यहाँ पर तो n के बजाय p होगा। अब यहाँ पर क्या होगा, n q, ठीक है, तो q minus one और कॉमन डिफरेंस d है which is equal to b, तो इस इक्वेशन को हम बोलेंगे इक्वेशन टू। अब थर्ड इक्वेशन देखेंगे, rth term of A P, third equation है rth term of A P is equal to C, ये भी गिवन था। तो rth term of an A P का मतलब क्या है, A suffix R is equal to C, तो उसका मतलब है A plus R minus one D is equal to C, ठीक है। तो इस इक्वेशन को हम बोलेंगे इक्वेशन थ्री। अब हमारे पास equation one, equation two, equation three है, तो इन तीनों को हमें सॉल्व करना है, ठीक है। तो solving equation and equation two first, क्योंकि तीनों को तो डायरेक्टली हम सॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो पहले तो equation one and equation two solve करना है। तो A plus P minus D is equal to A, ठीक है, और सेकेंड इक्वेशन है A plus Q minus one D is equal to B. कौन सा मेथड यूज़ करना है यहाँ पर, साइमल्टेनियस मेथड या फिर एलिमिनेशन मेथड, ठीक है। तो यहाँ पे साइंस चेंज करना है, माइनस माइनस माइनस, तो A minus A is zero, फिर यहाँ से हमको क्या मिलेगा, P minus one D minus Q minus one D is equal to A minus B. अब यहाँ से हम डी कॉमन ले सकते हैं, तो D multiplied by P minus one और minus Q minus one is equal to A minus B, तो हमको मिलेगा D multiplied by B minus one plus Q plus one is equal to A minus B, ठीक है। तो डी मल्टीप्लाइड बाय, यहाँ पर देखो वन और माइनस वन कैंसिल होता है और बचेगा क्या, पी प्लस क्यू, ये क्यू की साइन तो प्लस हो गई, यहाँ पर प्लस नहीं है, माइनस होगा यहाँ पर, ठीक है, माइनस क्यू, तो यहाँ पर भी minus which is equal to A minus B, ठीक है। तो D which is the common difference is nothing but A minus B divided by P minus Q. तो इस इक्वेशन को हम बोलेंगे इक्वेशन फोर, ठीक है, इक्वेशन फोर।
अब हम ये जो इक्वेशन फोर है वो इक्वेशन वन में सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, जो कि ये इक्वेशन है, ठीक है, इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट, ठीक है, सब्सटीट्यूटिंग d equal to, ये देखो वैल्यू ऑफ d क्या है, a minus b divided by p minus q, तो a minus b divided by p minus q in equation one, तो हमको क्या मिलेगा, a plus, ये है इक्वेशन वन, ठीक है, तो a plus p minus one d, तो d क्या है, a minus b divided by p minus q which is equal to a, तो a, तो यहाँ से हमें a find करना है, ठीक है, तो a plus P minus one, या फिर ये नहीं हम करेंगे, हम डायरेक्टली ये जो टर्म है वो राइट हैंड साइड में लाएँगे, तो a minus p minus one multiplied by a minus b divided by p minus q, ठीक है, तो a is equal to a times p minus q minus p minus one multiplied by a minus b divided by p minus q, तो a क्या बन जाएगा, a is equal to, ये हमें अब मल्टीप्लाई करना है ब्रैकेट्स, तो a p minus a q minus a p फिर से, ठीक है, और प्लस पी बी, ठीक है, फिर माइनस माइनस प्लस ए और minus b divided by p minus q, ऐसे हमें मिलेगा। तो यहाँ से अब देखो ए पी और माइनस ए पी कैंसिल हो जाएँगे, ठीक है, तो a is equal to minus a q, फिर प्लस पी बी, फिर प्लस ए और माइनस बी भी है, divided by p minus q. तो फर्स्ट टर्म हमें ये बड़ा एक्सप्रेशन मिला है। तो अब इस वैल्यू ऑफ डी को और इस वैल्यू ऑफ ए को हमें सब्सटीट्यूट करना है इक्वेशन थ्री में, ठीक है। तो इक्वेशन थ्री यहाँ पर है, तो इस इक्वेशन में हम ए और डी को सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, ए क्या है minus A Q plus P B plus A minus B divided by P minus Q, ठीक है, और प्लस आर माइनस वन है multiplied by D is A minus B divided by P minus Q which is equal to C, ठीक है, सी। तो हमें ये जो इक्वेशन है वो सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, ये देखो डिनोमिनेटर सेम है यहाँ पर, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं ये ठीक से लिखूंगा, minus A Q plus P B plus A minus B divided by P minus Q और plus R minus one multiplied by A minus B divided by P minus Q which is equal to C, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम जो न्यूमरेटर है वो ऐड कर सकते हैं, तो minus A Q plus P B plus A minus B plus यहाँ पर आर ए है, आर ए, ए हो जाएगा मल्टीप्लिकेशन, फिर माइनस आर बी, ठीक है, फिर माइनस ए और plus B, this is divided by P minus Q is equal to C, ठीक है। तो ये हमें मिला है। अब यहाँ पे आपको और सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो ये माइनस बी और बी कैंसिल हो जाएगा, फिर ओके हाँ ये प्लस ए और माइनस ए कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और हमको मिलेगा minus A Q plus P B plus R A minus R B divided by P minus Q is equal to C, ठीक है। अब हम यहाँ पे आ, ये जो Like terms, like terms नहीं है ये, ये जो टर्म्स है दो उसमें से ए कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो ए मल्टीप्लाइड बाय ब्रैकेट में बचेगा आर माइनस क्यू, ठीक है, यहाँ से। अब ये जो बी है वो हम कॉमन लेंगे, तो बी मल्टीप्लाइड बाय क्या बचेगा ब्रैकेट में P minus B and this is divided by P minus Q which is equal to C, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, देखो A multiplied by R minus Q plus B multiplied by P minus B which is equal to C multiplied by P minus Q, ऐसे हमें मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से अब हमको क्या चाहिए, तो हमको ये प्रूव करना है, ठीक है, ये शो करना है। तो यहाँ पे हमें Q minus R multiplied by A चाहिए, R minus P multiplied by B चाहिए, ये तो पहले से ही है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर देखो आर माइनस क्यू है, हमें चाहिए क्यू माइनस आर, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, माइनस साइन कॉमन लेंगे यहाँ से, तो minus A multiplied by Q minus R मिलेगा। फिर यहाँ से हम माइनस साइन कॉमन लेंगे, minus B multiplied by B minus P which is equal to C multiplied by P minus Q. तो अब हम ये जो माइनस, अ, टर्म्स है, मतलब कि terms on the left hand side, वो हम राइट हैंड साइड में लाएँगे, ठीक है। तो A multiplied by Q minus R मिलेगा plus B multiplied by B minus P and plus C multiplied by P minus Q which is equal to zero, ठीक है। तो यही हमें चाहिए था यहाँ पर, ठीक है। तो ये हमने शो कर दिया है। तो Problem 13 हमने, अ, Problem 15 हमने सॉल्व कर दिया है। अब हम सॉल्व करेंगे Problem 16, ठीक है। तो Problem 16 क्या है देखते हैं। तो यहाँ पे आपको दिया हुआ है if A multiplied by one by C plus one by, uh, if A multiplied by one by B plus one by C comma B multiplied by one by C plus one by A and C multiplied by one by A plus one by B are in A P, ठीक है। Prove that A B and C are in A P, तो ये आपको प्रूव करना है।
तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है मुझे लगता है, ठीक है। तो देखेंगे ये कैसे सॉल्व करेंगे। तो गिवन जो है वो पहले हमें लिखना है। तो given a multiplied by one by b plus one by c comma b multiplied by one by c plus one by a and c multiplied by one by a plus one by b are in A P, वो बोल रहे हैं। तो इस कंडीशन को हमें यूज़ करना है, ठीक है, इस कंडीशन को हमें यूज़ करना है। अब this three terms are in A P का मतलब क्या है? मतलब कि कंसेक्यूटिव टर्म्स का डिफरेंस कॉमन है, ठीक है, difference of the consecutive terms is common. तो हमको क्या मिल जाएगा, b multiplied by one by c plus one by a minus first term which is minus, uh, which is a multiplied by one by b plus one by c, ठीक है। कंसेक्यूटिव टर्म्स, कंसेक्यूटिव टर्म्स है ये दोनों, तो उनका डिफरेंस होगा equal to the difference of the next consecutive terms, ठीक है। तो मतलब कि c multiplied by one by a plus one by b और minus b multiplied by one by c plus one by a, ठीक है। तो अब यहाँ से हमें क्या मिलेगा, अगर हम इस b को मल्टीप्लाई करें इस ब्रैकेट से तो हमें मिलेगा b by c plus b by a, ठीक है, फिर माइनस ए बाई बी और minus a by c which is equal to, यहाँ से हमें मिलेगा c by a plus c by b और minus b by c minus b by a, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ से इन दोनों टर्म्स को एक साथ लाएंगे, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, b by c minus a by b, ठीक है, और, अ, ओके, तो यहाँ से, अ, देखते हैं b by c minus a by b है, ओके ओके, हाँ तो ये हम नहीं करेंगे, मैं आपको बताऊंगा हम क्या, आ, हमें क्या करना है, ठीक है। तो ये देखो बी बाई सी हम पहले लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है, फर्स्ट टर्म, और ये जो टर्म है वो हम यहाँ पे लाएंगे, ठीक है, माइनस सी बाई बी, ठीक है, b by c minus c by b, और फिर, अ, मैंने क्या किया है, बी बाई सी और, अ, सी बाई बी को एक साथ लाया है यहाँ पर। तो बाद में हमें, हाँ, ये जो, ये जो माइनस ए बाई सी है उसे हमको उस साइड लाना है, तो हमको क्या मिल जाएगा, c by a plus, uh, a by C. Okay okay okay, रुको रुको ज़रा, अ, b by c minus c by b को हमने एक साथ लाया है, और अच्छा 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 ओके ओके, तो ये हम नहीं करेंगे। अब ये क्या है, माइनस ए बाई बी है, अब हम इस माइनस बी बाई ए को यहाँ पर लाएंगे, ठीक है, माइनस बी बाई ए, ठीक है। तो ये हमने अब किया है। तो हमने कौन से कौन से टर्म्स यहाँ पे, अ, लाए हैं, तो ये हम डिलीट करेंगे, ये नहीं है, ये अब अभी तक हमने, अभी तक मैंने इस बारे, इस टर्म के बारे में कुछ नहीं कहा है, ठीक है ना। तो ये हमको डिलीट करना है, तो इरेजर, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस टर्म को अभी तक यूज़ नहीं किया है, तो ये हमको ऐसे के ऐसा ही लिखना है, ठीक है। तो ऐसा ही हमें यहाँ पर लिखना है माइनस ए बाई सी। तो यहाँ पर हमने आ, कौन से कौन से टर्म यूज़ किए हैं वो मार्क करेंगे, बी बाई सी, फिर सी बाई बी, फिर माइनस ए बाई बी यहाँ पर, ठीक है, ये मैंने मार्क नहीं किया था, तो इन टर्म्स को हमने यूज़ किया है। अब जो बाकी के टर्म्स है वो हम राइट हैंड साइड में लाएंगे, ठीक है। तो सी बाय ए, फिर माइनस बी बाय ए, और यहाँ पर minus b by c plus a by c, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो b square minus c square divided by b c, फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा b square minus a square, ठीक है, b square b multiplied by b और a multiplied by a is minus a square, क्योंकि माइनस है यहाँ पर, तो minus a square divided by a b, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा। और यहाँ से आपको क्या मिलेगा, c माइनस बी, ठीक है, डिवाइडेड बाय ए और plus a by c, a by c minus a, ओ यहाँ पर ए माइनस बी आ जाएगा, ठीक है, a minus b divided by c, ठीक है, ऐसे आपको मिलेगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ से आपको क्या करना है, पहले तो b square minus c square का फॉर्मूला लगाना है। तो यहाँ पर आ जाएगा b minus c multiplied by b plus c, फिर डिवाइडेड बाय बी सी, और यहाँ पर आ जाएगा b minus a divided by b plus a, ठीक है, divided by a b which is equal to, okay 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 तो यहाँ पर हाँ हम ये जो क्वांटिटी है उसको लिखेंगे minus b minus c divided by a, और ये जो क्वांटिटी है उसको लिखेंगे minus b minus a divided by c, ठीक है। तो ये हमको सिंप्लीफाई करना है, तो अब यहाँ से हमको क्या मिल जाएगा, ये देखो आप यहाँ पर देख सकते हो कि b माइनस सी इस टर्म में और b माइनस सी इस टर्म में भी है, तो ये जो टर्म है वो हम यहाँ लाएंगे, और यहाँ पर b माइनस ए है और यहाँ पर भी b माइनस ए है, तो ये जो टर्म है वो हम यहाँ पर लाएंगे, ठीक है। तो हमको क्या मिल जाएगा, b minus c multiplied by b plus c divided by b c, फिर plus b minus c divided by a, okay a which is equal to, यहाँ पर, अ, ये जो टर्म है वो हम यहाँ पर ला रहे हैं, तो b, हाँ ये माइनस का टर्म मैं बाद में लिखूंगा, ये तो पहले लिखूंगा, b माइनस ए, ठीक है, multiplied by b plus a divided by a b और minus b minus a multiplied, divided by c, ठीक है। तो हमको क्या चाहिए ये मैंने आपको नहीं बताया है। ये देखो हमको क्या प्रूव करना है, ए बी और C are in, A P, ठीक है, ये हमको प्रूव करना है यहाँ से। ये देखो A B and C are in A P, मतलब क्या है, difference of the consecutive term is equal, तो b minus a is equal to c minus b. तो हमको क्या प्रूव करना है, ये b minus a is equal to c minus b, ठीक है। तो यही हमको यहाँ पर लाना है। तो हम कहाँ तक पहुँचे हैं, यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ से अब क्या करेंगे, b माइनस सी कॉमन लेंगे, तो b माइनस सी अगर हमने कॉमन लिया तो ब्रैकेट में बचेगा b plus c divided by b c, फिर प्लस वन बाय ए, ठीक है। और राइट हैंड साइड क्या है इक्वेशन का, तो ये है, और उससे हम b माइनस ए कॉमन लेंगे, ठीक है। तो ये, ये दो टर्म्स, तो b माइनस ए कॉमन लिया है तो हमको ब्रैकेट में क्या मिलेगा, b plus a divided by a b minus one by c, ठीक है। ये माइनस टर्म ओके, तो ओके हम क्या करेंगे यहाँ पर, आ, ये जो माइनस बी है ए है उसे पहले हम ए माइनस बी करेंगे, ठीक है, इस स्टेप में ही करेंगे, इस स्टेप में ही करेंगे। तो बी माइनस ए यहाँ पे हमको करना है, ठीक है। ये देखो, ओके, यहाँ पर बी माइनस ए है यहाँ से, और यहाँ पर बी माइनस ए, तो इसको ए माइनस बी करेंगे। तो ए माइनस बी अगर हम यहाँ पे ये करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, ठीक है, इरेज करते हैं, ठीक से लिखते हैं, ओके, तो ब्रैकेट ए माइनस बी हम ये चेंज कर रहे हैं, ठीक है, B minus A to A minus B, तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये जो साइन है वो प्लस हो जाएगा। और यहाँ पर अगर हम ये जो क्वांटिटी है इधर, ठीक है, वो बी माइनस ए से ए माइनस बी करे, ये देखो माइनस साइन मैंने यहाँ पर नहीं लिखा था, ठीक है, ये जो प्लस था वो यहाँ पर माइनस हो गया है, वो तो मैंने नहीं लिखा था, अब भी मैंने लिखा है। तो अगर हम ये जो क्वांटिटी है वो ए माइनस बी करें तो माइनस साइन कॉमन लेना है, तो ये जो माइनस साइन है वो गायब हो जाएगा और ये जो क्वांटिटी है वो हो जाएगा ए माइनस बी, ठीक है। तो यही बस आपको यहाँ पर ऑब्जर्व करना है। तो ए माइनस बी, अरे भाई ठीक है, अरे अच्छा, तो ए माइनस बी, ठीक है। अब यहाँ से हम ए माइनस बी कॉमन लेंगे, तो फिर से ये हमें इरेज करना है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से ए माइनस बी कॉमन ले ले तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, b plus A divided by A B plus, ठीक है, यहाँ पर सी था ये यहाँ से, तो सी बचेगा ब्रैकेट में। अच्छा, तो हमें अब इक्वेशन जो चाहिए वो हमें मिल गया है। तो यहाँ से अब हम सिंप्लीफाई करेंगे। तो अभी यहाँ पर देखो बी माइनस सी है, और अगर हम यहाँ पे एलसीएम लगाए तो यहाँ पर होगा मल्टीप्लाइड ए और यहाँ पर मल्टीप्लाइड होगा बी सी, ठीक है। तो हमको क्या मिलेगा, a multiplied by b plus c plus b c, ठीक है, divided by a b c, और यहाँ से हमको मिलेगा a minus b multiplied by b plus a, ठीक है, और यहाँ पर क्या मल्टीप्लाइड होगा, सी, और यहाँ पर मल्टीप्लाइड होगा ए बी। एलसीएम बस हम ले रहे हैं यहाँ पर, तो c plus a b divided by a b c, ठीक है। तो हम को अब मिलेगा बी माइनस सी और यहाँ से ए बी प्लस, ये मैं बी सी जो है वो पहले लिखूंगा यहाँ पर, और ए मल्टीप्लाइड बाय सी क्या है, ए सी, ठीक है, फिर divided by A B C, और यहाँ से हमको क्या मिलेगा सेकेंड इक्वेशन से, सेकेंड एक्सप्रेशन से, आ, ये देखो ए बी मैं पहले लिखूंगा, ये जो ए बी है, और प्लस फिर बाद में बी सी और बाद में ए सी, ठीक है, तो ए बी सी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो ब्रैकेट है, करली ब्रैकेट, उनके जो अंदर, उनके अंदर जो टर्म है वो सेम है, तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे और क्या मिलेगा हमें, b minus c is equal to a minus b, ठीक है। तो यहाँ से अब ये जो माइनस बी है वो हम यहाँ लाएंगे, तो b plus b is equal to a plus c, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू बी, या फिर यही हमें चाहिए था ना, b minus c is equal to a minus b, तो मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा क्यों कर रहा हूँ, तो ये हमें कैंसिल करना है, ठीक है। तो therefore a b and c are in A P, ठीक है, difference of the consecutive terms of this three terms is same, ठीक है। तो हमने प्रॉब्लम नंबर 16 सॉल्व कर दिया है। तो ये जो 16 प्रॉब्लम है वो बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलूँगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।